हेलो गाईज इस जो कोमीक है इस कोमीक के पेले भी पार्ट है योगा के तहो उसकी लिंक डिस्कृप्षन में वहाँ से आप देच सकते हैं तो चलिए गाइज कॉमिक शुरू करते हैं चल चली है गाई षिरो करने जाने तुलसी कॉमिक में योगा काई मिक्स का अगली कॉमिक योगा और राक का भूत शूरू करते हैं योगा और राक का भूत योगा विद्धा में पारंगत योगा ενक अब्भूत व्यक्ती हैं यह एक शरीर से शेकलोज शरीर बना सकता है वो खुर किसी के भी शरी ने प्रोवेश कर सकता है उसके पास उसके माता-पिता पी हक्लोज मुझा फिर अपने वतनली दिन वतना ह silौ wandering करता है यौगा कि दिन फिर अदा सकता है में जला दिया गया था संपादन प्रमिला जैन लेकिन अब तो यहां अलिशान होटल बना हुआ यह कैसे हो गया यहां तो मेरे पुर्खो का मकान था जिसे छोड़ कर मैं तपस्या के लिए चला गया था मेरे पिता ने इसी जगर नीली छत्री के नाम से कोई आविशकार किया जिसका राज मैं कभी न जान सका उस नीली छत्री को पाने के लिए तो उनकी हत्या कर दी गई और अब यहां होटल होटल का नाम देखकर योगा को अश्चर्य हुआ होटल का नाम नीली छत्री है कमाल है चल कर देखूं इसका मालिक कौन है योगा होटल में प्रविष्ट ह हो गया पहले तो इनका हाजमा बिगार देता हूं एक मेच पर बिठाई होगा वेटर ओडर लेने पहुचा है हमारे होटल में कुछ नियम है सर फरमाईए नियम नंबर एक यहां शुद्ध देशी गी का बिना प्याच का शाकाहरी भोजन मिलता है सुनते ही मेरी तो ला मैं भी नहीं पीता इसलिए यह होटल हमारे घाटे में चलता है हमेशा चलना भी चाहिए लेकिन आज सारा घाटा पूरा हो जाएगा कैसे सर पहले यह बताओ पूरी डाइट के के रुपए होते हैं आप जैसे ही काबिल लोगों के लिए होटल होना है शीमान पूरी थाली क अचार मिर्च की एहती है चाहे जितनी खाओ फ्री रहती है तो एक बुरा मिर्च और चार टी नचार ले आओ एक बुरा मिर्च चार टी नचार पागल लगता है देखते हैं करता क्या है ओर्डर तो ओर्डर है एक बुरा मिर्च और चार टी नचार आ गया शुरू करता योगा ने पहले मिर्चे साफ की, फिर अचार साफ योगा शक्ती जे उसने चमतकार दिखाना शुरू कर दिया और आती रही डाइट लाओ भई, अभी तो 812 ही चपाती हुए इतने में तो मैं नाश्ता भी नहीं करता सारा स्टाफ नहीं जमा हुआ या साहिब होटल का पुरा राशन खतम आज पहली बार ऐसा हुआ, मज़ा आ गया लेकिन मेरा तो पेट नहीं वराब तो मैं प्लेटें ही खाऊंगा प्लेटें लाओ और वरना मेश तोड़ कर खाऊंगा इस हाल का फरनीचर खाऊंगा सब योगा का हाजमा था बापरे यह तो कोई बुरी आत्मा है भागो यह तो होटल का होटल खाने पर आमदा है बुलाओ उस होटल के मालिक को वरना में होटल की दिवारे भी चाट चाट कर खा जाऊंगा मालिक को फोन खटकने लगा सेट जी फॉरन आई एक आदमी होटल खाने पर आंदा है मालिक सेट माखनलाल तुरंट पहुचा क्या हो रहा है साब कौन खाएगा मेरे होटल को आज तक मेरे होटल की एक पूरी थाली तो कोई खा नहीं पाया मैं खाऊंगा यह सब मैंने खाया है देखो अब यह काउंटर तोड़ कर खाऊंगा सेट जी यह कोई भूत है इससे मत उल्जो अरे भाईया तुम यहां क्यों आ गए शमशान में राक खाने क्यों नहीं जाते मैं तब तक नहीं जाऊंगा तब तक मुझे नीली छत्री का राज पता नहीं चलता नीली छत्री? अरे जरा आहिस्ता बोलो यार इधर चल कर किसी सीगरेट रूम में बात करते है दोनों एक खूफिया कमरे में आ गए यह नीली छत्री के चक्कर में तूट्यों पड़ गया भूत भाई मैं भूत नहीं हूँ योगा हूँ योगा नाम है मेरा मगर नीली छत्री? बताता है या नहीं? मुझे कुछ नहीं पता तो तुने इसका नाम नीली छत्री क्यों रखा? फेक हूं नीचे? बताता हूँ बताता हूँ, कुछ गुंडों ने इस पर कपजा किया हुआ था, मुर्गावंजा उन गुंडों ने यह एक धाबा खोल दिया, और फिर यह धाबा मुझे बेज दिया मैंने धाबे को गिरा कर विल्डिंग मनाने शुरू की तो खुदाई में हमें एक डाइरी मिली, उस डाइरी के हर पेच पर नीली छतरी बनी थी और उसके नीचे नजाने क्या अला बला लिखा हुआ था, जो मेरे पल्ले कभी नहीं पड़ा, अब सीधा हो जा उस डाइरी के अंतिम प्रष्टों में उस व्यक्ति ने कुछ ऐसी बाते लिखी थी जिससे पता चलता है कि वो बड़े ही सात्वी क्विचारों का शाकाहारी व्यक्ति था यहाब लिखा था कि उसकी मौत के बार डाइरी का वारिस उसका बिटा शगुन होगा एक और बात लिखी थी कि डाइरी की इफाज़त किसी बड़े खजाने की तरह की जाए बस भाईया मेरी कुछ अकल में नहीं आया आया तो सिर्फ इतना की डाइरी बहुत कीमती है और जरूर नीली च्छत्री में कोई भेद है मैंने नीली च्छत्री नामक एक नावल पड़ा था उसमें भी अर्वो रूपयों के खजाने का चक्कर था मैंने सोचा अगर होटल का नाम नीली च्छत्री रख दूँ तो शायद कभी ने कभी कोई रंग रूट इसका जान कर आकर मुझे तंग करेगा और तुम ही आ गए माल आदा आदा कर लेंगे बताओ नीली च्छत्री का क्या राज है धत्य तरीखी इसका रास तो मैं खुद तुम से जानना चाहता था और तुमने अगर तुम नीली छत्री के वारे में कुछ नहीं जानते तो तुम्हारी इससे क्या तिलजस्पी है इसलिए कि मैं इस प्रॉपर्टी का वारिस हुई है मेरे पिताशी की डायरी थी जीते जी उन्होंने मुझे कभी सहस्य को नहीं बताया इस नीली छत्री के कारण उनकी हत्या कर दी गई हत्या हत्या कर दी मगर किसने मैंने हाँ मैंने कर दी हत्या कौन हो तुम और अंदर कैसे घुशाया देख लो कैसे घुशाया तुम्हारे इस गुपत कमरे का हर रस्ता बंदे उसके बावजूद भी मैं घुशाया अरे मगर तुम हो कौन राक का भूत राक का भूत बापरे मुझे वर डाइरी दे दे भाई नीली च्छतरी दे दे वर डाइरी मेरी है अच्छा अभी बताता हूं किस की है राक के भूत ने दोनों पर प्रहार कर डाला अब बोलो किस की है डाइरी अबे तो तुने शुरुवात किये अब जरा मेरा भी तो हाथ देख योगा ने इमारत की च्छत एक ही टकर में तोड़ दी भराक और राक के भूत को उड़ा कर ले गया फेक डाला समुद्र में पता नहीं कहां गये दोनों क्या हुआ यह सब कौन कहां गया मैं तो यहीं खड़ा हूँ हैं और वह जो राक के भूत को लेकर उड़ गया वह मेरा भूत था बाप्रे मैं किस मुसीबत मैं आफसा मुझे लगता है मैं भारी विपत्ती में फसने वाला हूँ अब जल्दी से वह डायरी मुझे दे दे भाई या वरना मुसीबत में पड़ जाएगा इसके अलावा ध्यान रहे या प्रॉपर्टी भी मेरी है मैं वही शगुन हूँ प्रॉफेसर विक्रम का बेटा देता हूँ भाईया देता हूँ मगर मेरा होटल या मेरी प्रॉपर्टी है अब ध्यान से सुनो या आज के बाद भूके लोगों को मुफ्त खाना दिया जाएगा ठीक है मगर घाटा जब प्रॉपर्टी हमारी है तो घाटा भी हम ही देंगे ठीक है सर आज से मैं इसका काम चला हूँ मालिक और असली मालिक शगुन शगुन नहीं योगा योगा है मेरा नाम सेट माखनलाल ने तुरंट डाइरी लाकर दे दी ये रही वड़ाई जब नीली छती का रहस्य पता चल जाए तो मुझे वश्य बता ना क्योंकि अली बाबा के इस खजाने में हिस्सा मेरा भी है योगा ने ओवरकोट पहन लिया माखनलाल जी अब हम चलते हैं योगा जैसे ही बाहर निकला हवा का एक तेज जोगा आया और उसका ओवरकोट हवा में उड़ता चला गया ओ, उसी ओवरकोट में जेब में डाइरी, यह कैसी हवा है योगा भी उड़ चला उसके पीछे जैसे जैसे मैं बढ़ रहा हूँ, इसकी भी रफ़तार बढ़ रही है ओवरकोट उसी समुद्रों में जाकर गिरा जाएं, योगा ने राक के भूत को गिराया था तो यह बात है, तू क्या सुसता है, राक के भूत में पानी में नहीं उतर सकता समुद्रों से निकला राक का भूत, राक का भूत पानी पर दोड़ पड़ा, चप, योगा भी दोड़ पड़ा, योगा अपनी योग शक्ती से पानी पर चलना जानता था दोनों समूदर जल की सता पर भिड़ पड़े मैंने वो डायरी समूदर में फैक दी तू उसे नहीं पा सकता और मुझे पता है कि मैंने कां से का उसे दोनों लड़ते लड़ते पानी के बाहर आ गए मैं तुझे तब तक नहीं छोड़ने वाला जब तक तू डायरी लाकर नहीं देता योगा ने उसे पेर से बान डाला अब मुझे इसकी असलियत जाननी होगी यह सच मुझ कोई भूत है या योगा तो अपने स्थूल शरीर के सुक्षम शरीर बाहर कर सकता था अपने सुक्षम रूप को किसी दूसरे शरीर में भी प्रविष्ट कर सकता था अब मैं अपने एक सुक्षम शरीर को इसके अंदर प्रविष्ट करता हूँ जैसे ही योगा ने अपने सुक्षम शरीर को राक के भूत में प्रविष्ट करना चाहा योगा के सुक्सम सरी उसके आर पार निकल गया ओ, इसका तो कोई ठोच शरीर ही नहीं है यह तो सचमूची हाथमा है अरे मुर्क नहीं तो कोई मुझे बान सकता है ना कोई मेरे शरीर के अंदर उतर सकता है देख अब मेरे इस जिस्म के राक के कन बिखरते हैं ओ, इसके जिस्म से तो सचमूच राक जड़ रही है उसके बाद मैं लाकों कनों में विभूट हो जाओंगा और तू यह ठगा रह जाएगा योगा, इस जाहरी को हासिल करना मेरा भी मकसद था परन तू अफसोस हैं मुझे जीते जी नहीं मिल सकी क्या? क्या तू भैंकरा है? भैंकरा नहीं भैंकरा का भूट तूने मुझे जला कर राक कर दिया था वरना मैं अपनी योग की शक्तियों से मरने के बाद भी अपना शरीर पहन सकता था लेकिन अब मेरे पास केवल मेर शरीर की राख है और देखो मैं उसे पहन कर किस तरह जिन्दा हो टा अब मैं हूँ राख का भूत जो अब चाहे लाखो राख के कड़ों में तबदील हो सकता है लेकिन तू यहाँ पहुचा कैसे हाँ हाँ जिसने मुझे मारा उस तक पहुचना में ले बहुत ही आसान था मैं तो मारने के बाद तेरे साथ सर्च चला आया था और अब तू जहां जहां भी जाएगा मैं तेरे मारक में वादा बनकर वही खड़ा रहूंगा अब मैं चला मैं चला ओ, यह तो राग बनकर उड़ गया अब मैं उस दैरी को फिर से कैसे आसिल करूँ उसमें नीली छत्री का रहस्या है मेरे स्वर्गे पिता का बनाया कोई आविशकार जिसे पानने के लिए भहंकरा ने उसकी हत्या तक कर दी थी योगा समुद्र तरपर आखे मूनकर आसन में बैड़ गया उसके मस्तिक्ष की गहराईयों में मन्थन शुरूँ हो गया समुद्र कितना भी विशाल हो उसे च्छाना जा सकता है चाहे भहंकरा डायरी पानी में कहीं रख छोड़ी ही हो उसे प्राप्त किया जा सकता है इसके लिए मुझे समुद्र में सामाधी लगानी होगी तब ही सागर के जल को च्छाना जा सकता है योगा समुद्र में उतर गया और समुद्र में लगा दी सामाधी समूदलों मैं जितनी रहे हैं उतने शरीर में अपने शरीर से छोड़ता जाऊंगा मेरे ये शरीर सागर की हर दिशा में फैल जाएंगे और इसका कंड कंड छान मारेंगे चाहे मुझे समूचे सागर को क्यों न छानना पड़े ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा योगा के शुक्षम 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 शुक्ष पर लोट आया इस इस्तान को एक बार फिर मैं अपनी योग शक्ति से बांढ डालता हूं जोगा ने तब इसतल के चारो तरफ योग देखा की ती यह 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 शक्ति है जिसे में समाधी के समय प्रयोग करता हूँ अपने चारों तरफ की सीमा बाहना था कि कोई उसे पार करके मुझे तक नहीं पहुश सके यही योग रिखा का कमाल है अब यहां कोई नहीं आ सकता और अब मैं इस डायरी का अध्यन करूँगा डायरी कोड भाशा में लिगी थी मैं एक नए एक दिन इस भाशा को पढ़ने में सक्षम हो जाऊंगा लगाता रध्यन के बाद योगा ने वह खोड भाशा जान ली ओ यह भाशा अब मेरे मस्तिक्स में आती जा रही है अब मैं इस भाशा को उतार कर एक नया ग्राफ बनाता हूँ योगा ने उसे उतारना शुरू कर दिया ओ सब आश्चर्य जनक नीली चत्री एक आनवी डिशा एंटीना है यदी से बना दिया जाता है तो हैरतंगे जाविशकार होगा इस चत्री दारा हर वह अद्रिश्य वस्तू और वायू मंडल की तरंगे देखी जा सकती है जिनने न तो कुछ देख सकता है न पकड़ सकता है ऐसी वस्तू को पकड़ कर अपनी इच्छा नुसार चलाया जा सकता है जैसे अद्रिश्य आत्मा जो वायू मंडल में विचरती है उन्हें अपना दास बनाया जा सकता है वे अद्रिश्य किनने जिने यूगो पहले छोड़ा गया था उन्हें संकलित किया जा सकता है यहां तक कि जिन्दा इंसानों को भी अपना गुलाम बनाया जा सकता है यदे किसे इंसान दोरा इस पर्च क्योंई वस्तू निली छत्री के कम्पिटर में डाल दी जाये तो वो व्यक्ति स्क्रीन पर देखा जा सकेगा और उस तक अपनी तरंगे पहुचा ही जा सकेगी साथ ही उसकी मानसी तरंगे ग्रहंट की जा सकेगी इस तरह तो हम यह भी जान सकते हैं कि कौन से देश का राश्टो पती क्या खा रहा है क्या कर रहा है क्या सोच रहा है उसी समय जोपडी आँख से धदक उटी ओ, आँख किसने लगा दी यहाँ आँख जोपडी की द्वार पर भी लखड़िया चीन दी गई हैं, बाहर निकलने के रास्ते में भी आँख हाँ, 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 कैसी रही होगा अब सब जल कर मेरी तरह राख हो जाएगा जदक उटी थी, तेरे रेखा पाने से पहले ही में तेरे साथ ही अंदर आगया था मैं अद्रिश्या आत्मा हूँ, जब चायर आख से अकरती बन सकता हूँ हाँ, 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 अब बच कर दिखा आख से योगा ने आख की धजकती दिवार पर अपने घुसों का प्रहार किया आख की दिवारे तोड़ता, जलती लख्यों हटाता, आख के बीच से चलता योगा भारा वैया विप्रीत रेखा खीच कर इसे बांद देता हूँ योगा ने योग शक्ति से विप्रीत रेखा खीच डाली अब तू इस रेखा में बंद चुका है भैंकला के भूत तू इसे रेखा के अंदर रहेगा